बिमा समिती बाट इजाज़त प्राप्त 20 कम्पनी ले 1,25,000 को कुरोना बिमा गराई रहे काशन। 1,00,000 बिमांग का लागी 1,000,000 बिमांग का लागी 500 बिमां सुलक कायम गरीये कोशा। सामोईक मा बसेका परिवार को सामोईक बिमा गरीये को खंडामा 1,60,000,000 को 300 रुपयां सुलक तोकिये कोशा। हाल कोरोना को PCR परिक्षेन सर्चाली सुटा सरकारी निकाय हरु बात भईराये कोशा। सरकारले 13 निजीले आप बात परिक्षेन गराउना अनुमती पनी पायकोशा। तेस पायक पनी सरकारले तोकिये को भंदा सस्तो सुलकामा PCR परिक्षेन हुन थाले को हो। बिमा समितिले हालसमा 8,44,000 नेपाली को करोना बिमा गरीकोशा। बिमालेक जारी भायको चार महिनामा 8,44,000 नागरीको करोना बिमा गरा आएकोशा। तेस बापत अहिले सम्मा 47 करोड रुपईया बिमा प्रिमेर संकलन भायकोशा। समितिले सबई निर्जिवन भिमा कमपणी को भिमा पूल मार्फद भिमा लेखा जारी करने बेवस्था गरेकोशा। मन्त्राले अंत्रकत को निकाय बाटर टेस्ट भायकोला जे साथ देन भित्र तुरुमत पेमेंट दिने। हालसमग निपाल मा कोरोणा संक्रमित को संख्याय करीब 46,000 पगे कोशा। अहिले सम्मा 10 लाक बड़ीले कोरोणा बिमा गराइ सके काशन। कोरोना बीमा गता बैसाग देखी शुरुभाय को हो, एता स्वास्ते मंत्रालेले पछिलो चरण मा निजी अस्पताल लाई PCR परिक्षन को अधिकार दिये को छा, तर पछिलो बीमा समितिले सरकारी अस्पताल को PCR परिक्षन लाई मानियता दिने वेवस्ता करे को छा, तर अनुछार स्वास्त मंत्राले अंतर्गत का निजी अधिकाय बात माद्रे PCR परिक्षन पछि भिमा भुगतानी को भेवस्ता छा, तर पछिलो सरकारले माप दंडलाई परिश्क्रित गरे पछि भिमां को भिशे पेचिलो बने को हो, तर निजी अस्पताले पनी PCR परिक्षन करते आए गाशन, तर सरकार को पछिलो परिस्क्रित माप दंडले बिमांग दाबी गर्न नपाउने, बिमां समिती को नणायले निजी बाटा परिक्षन गर्ने हरुको बिमांग फविश्य के हुन्च, अन्योलता सुरोफायकुछ, ये सर्थ सरकारले तोके को माप दंडलाई पनी संप्रेशन गर्ना जरूरी छा, माउंटिन तेले भीजन का लागे इस वास्ते बीरो को शात्मा बिनीता के सी कटमेंटों। कर दो लागे इसुटन का बिनी पुमेंटों बिनी ंविए स्वागे इस वा बिनी च बिनी संप्रेशन पांटों।